Hello hi and welcome to our channel SamsStudy. आज हम इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट General Science के जो एमसीक्यू कवर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। और शुरू करने से पहले आप यदि हमारा पुराना वीडियो जो कि मालाबार नावल एक्सरसाइज के बारे में नहीं देखा है तो उसकी लिंक हमने डिस्क्रिप्शन पे दे दी है, आप वहां जाकर देख सकते हैं। और पुराने वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर विजिट करें। इसमें हम SSC, UPSC, RRB सभी एग्जाम के लिए इस वीडियो में General Science कवर कर रहे हैं। इसमें क्वेश्चन पूछ रहा है कि anatomy is a branch of science which deals with dash. इसका मतलब एनाटॉमी जो एक साइंस का ब्रांच है तो ये किससे डील करता है? आंसर कीजिए इसका। इसका आंसर जो कि ए होगा, structure of animal and plant. Animal और प्लांट के स्ट्रक्चर के बारे में पढ़ने को हम एनाटॉमी कहते हैं। तो इस पॉइंट को आपको याद रखना है। एनाटॉमी जो कि एक साइंस का ब्रांच है जो कि किससे डील करता है? Structure of animals and plant. इसमें क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि oncology is study of dash. किसके ऊपर स्टडी करने को हम ऑन्कोलॉजी कहते हैं? आंसर कीजिए इसका। तो इस, इसका आंसर जो कि बी होगा, स्टडी अबाउट कैंसर। इस इमेज पर आप कैंसर के सेल को देख सकते हैं। तो स्टडी अबाउट बर्ड्स को हम ऑर्निथोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? Ornithology. Study about mammals, mammalogy. तो मामालॉजी किसको कहते हैं? Study about mammals. और अगर हम बात करेंगे स्टडी अबाउट सॉइल्स तो पेडोलॉजी। पेडोलॉजी सॉइल के ऊपर पढ़ने के लिए हम पेडोलॉजी कहते हैं। इसमें क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि numismatics is a study of dash. किसके ऊपर स्टडी को हम न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं? आंसर कीजिए इसका। आप इस इमेज से गेस कर चुके होंगे। तो इसका आंसर जो कि ए होगा, स्टडी अबाउट कॉइन्स, यानी कि कॉइन्स के ऊपर स्टडी को हम न्यूमिस्मेटिक्स कहते हैं। तो इस पॉइंट को आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Numismatics is related to study about coins. इसमें ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि eugenics is the study of dash. किसके ऊपर स्टडी को हम यूजेनिक्स कहते हैं? आंसर कीजिए इसका। इसका आंसर जो कि डी होगा, जेनिक्स से ही पता चल रहा है, altering human beings by changing by their genetic components. इस स्टडी के दौरान हम लोगों के जेनेटिक कंपोनेंट को चेंज कर कर ह्यूमन को हम चेंज कर सकते हैं। तो इसके ऊपर स्टडी जो कि चेंजिंग ऑफ जेनेटिक कंपोनेंट को हम यूजेनिक्स कहते हैं।
इसमें ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि ornithology is the study of dash. किसके ऊपर पढ़ाई को हम ऑर्निथोलॉजी कहते हैं? इसका आंसर हम दूसरे स्लाइड पर आपको बता चुके हैं। इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन पर ज़रूर देना है। तो प्लांट्स के ऊपर स्टडी को हम फाइटोलॉजी कहते हैं, इसको हम प्लांट बायोलॉजी भी कहते हैं। अगर हम बात करेंगे बोन्स के ऊपर, यानी कि स्टडी ऑफ बोन्स को हम ऑस्टियोलॉजी कहते हैं। तो बोन्स के ऊपर स्टडी को ऑस्टियोलॉजी और प्लांट के ऊपर स्टडी को हम फाइटोलॉजी कहते हैं। इसमें ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि the energy of food is measured by. Food से जो एनर्जी निकलता है उसका हम किसके द्वारा मेजर करते हैं? आंसर कीजिए इसका। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। इसका आंसर जो कि ए होगा कैलोरी, यानी कि हम फूड से जो एनर्जी निकलता है उसको हम कैलोरी से मापते हैं। इस इमेज पर आप कैलोरीमीटर को देख सकते हैं। सेल्सियस और केल्विन ये टेम्परेचर का मापक होता है। तो energy of food is measured by calories. इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि name the instrument that used to measure relative humidity. Relative humidity यानी कि सापेक्षिक आर्द्रता को हम किस इंस्ट्रूमेंट के द्वारा मापते हैं? आंसर कीजिए इसका। इसका आंसर जो कि ए होगा हाइग्रोमीटर। तो हाइग्रोमीटर के द्वारा हम सापेक्षिक आर्द्रता मापते हैं। हाइड्रोमीटर के द्वारा हम लिक्विड के डेंसिटी को मापते हैं और बारोमीटर के द्वारा हम एयर प्रेशर को मापते हैं और थर्मोमीटर के द्वारा हम टेम्परेचर को मापते हैं। इन सभी पॉइंट को आपको याद रखना है। इसमें ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि name a instrument that used to measure density of milk. दूध के गाढ़ता को मापने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं हम? आंसर कीजिए इसका। ये बहुत इजी क्वेश्चन है। इसका आंसर जो कि लैक्टोमीटर होगा। जब कभी भी मिल्क का नाम आएगा तो लैक्टो ही आएगा, तो इसका आंसर लैक्टोमीटर होगा। तो दूध के गाढ़ता को मापने के लिए हम लैक्टोमीटर का यूज़ करते हैं। इसको आप इस इमेज पर देख सकते हैं। और ये सारे जो तीन ऑप्शन है इसके बारे में हम पहले बता चुके हैं। इसमें ये क्वेश्चन पूछ रहा है कि name a instrument that used to measure electric resistance. विद्युतीय प्रतिरोध को मापने के लिए हम किस इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं? आंसर कीजिए इसका। इसका आंसर आपको पता चल गया होगा इस इमेज से। तो इसका आंसर जो कि ओममीटर होगा।
तो इलेक्ट्रोमीटर हम इलेक्ट्रिक पोटेंशियल डिफरेंस को मेज़र करने के लिए यूज़ करते हैं, गाल्वानोमीटर इलेक्ट्रिक चार्ज को मेज़र करने के लिए और स्पेक्ट्रोमीटर स्पेक्ट्रल कंपोनेंट को मेज़र करने के लिए हम यूज़ करते हैं। इस पॉइंट को आपको याद रखना है। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। कहाँ पर? टाइटल के नीचे जो लाल कलर का सब्सक्राइब बटन है उसको दबाएं, उसके बाद नोटिफिकेशन बेल को दबाएं, ऑल ऑप्शन पर रखें। इसके कारण हमारे नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले आए। तो मिलते हैं अगले वीडियो पर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।